ये जो विश्वास घात की पॉलिटिक्स चल रही है और मोधी सरकार ने समिदान संस्ताओं का दुरूपयोग कर रही है। धमकी, ब्लैकमेल और लालच से विपक्ष दलों में फूट डाल कर उन्हें तोड़ फोड़ किया जा रहा है। उपर से अन्याएं ये हुआ है कि जो असली दल है, उन से उनका पार्टी सिंबॉल चीन कर, बाजपा को समर्तन करने वाले दलों को दिया गिया, यानि आप बोलेंगे तो ये कोट का फैसला है, C.E.C. का फैसला है। सब चीजे मोदी जी के इसारे पे चलते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, वो जो कहते हैं, वो ही होता है, लेकिन इस बार इलेक्शन में वो नहीं होगा। ये जनता की लड़ाई, खुद जनता लड़ रही है उनके खिलाफ, और इस लड़ाई में जनता जीतेगी, और इनके जो कारणा में हैं, उसके उपर अभी लोग बहुत नाराज हैं, और यहां तक की डेमाकरसी की बात बार बार वो करते हैं, लेकिन डेमाकरसी के तहट नहीं चलते हैं, मैं सुना, यहां पर कॉर्परेशन के इलेक्शन भी दो साल से नहीं हुए, यही डेमाकरसी है, मोधी जी की, तो ऐसे कहीं चीज उन्होंने यहां पर महराश्ट में नहीं, हर जगे यह काम किये हैं, और उनकी तोड़ बोड नहीं थी, सिर्फ महराश्ट तक ही नहीं, पहले उसका वार हुआ करनाटक पर, उससे पहले वार हुआ बनीपूर में, गोवा में, और हमारे मद्यपरदेश में, हर जगे वो गुजरात में भी बैसा ही कर दिये, हाला कि उनको हमको बहुत मार्जिनल फर्ख था, लेकिन वहाँ भी तोड़ फोड़ करके अपना काम उन्होंने कर लिया, तो ये उनकी एक निती है, तो उसके खिलाब हम लोग, गटबंदन के लोग लड़ रहे हैं मजबूती के साथ, और महराष्ट में तो बहुत ही मजबूत है, मैं समझता हूँ, 48 में सीट, यहाँ पर, 48 सीट में कम से कम हमको 46 तक मिलेंगे, ऐसी एक हवा है, और जनता खुद बोल रही है, इस बार मों यह नहीं कहूंगा कि वो जीरों पर रहेंगे, कुछ ना कुछ उनको मिलेगा जो बागी लोग हैं, लेकिन हमारी जो गटबंदन की पार्टियां हैं, वो मैकजिमम सीट लेकर, वो बीजेपी को हराईगा। झाल